सो गाइस, जैसा कि ये साइकिल का वी brake देख पा रहे हैं, तो जिसे हम लोग power brake भी बोलते हैं। अगर आपके पास किसी भी कैटेगरी का कैसा भी साइकिल हो वी brake वाली, तो इसमें एक जो है कॉमन problem होता है, तो हम आप लोग को दिखाते हैं। जैसा कि आप लोग ये brake का देख पा रहे हैं, वी brake का एक साइड का जो लीवर है वो आपका बेंड है और एक साइड का लीवर जो है वो आपका स्टेड में है, यानी अलाइनमेंट का problem है, सेटिंग का problem है। तो ये क्यों होता है, किस वजह से होता है और ये problem का सोल्यूशन क्या आएगा, इसके रिलेटेड में बहुत सारे ऐसे हमारे डियर सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं जो कि हमें comment किए हैं, उन्हीं लोगों का आधार पर हम ये वीडियो को बना रहे हैं। आप लोग को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते हुए आप लोग से हम रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे और जान पाएंगे। तो गाइस, सबसे पहले आप लोग को हम बताना चाहेंगे, जैसा कि ये वी brake आप देख पा रहे हैं साइकिल का, तो ये जो बेंड का जो problem है, अलाइनमेंट का जो problem है, एक साइड का लीवर अलाइन नहीं है और एक साइड का लीवर अलाइन है, यानी स्टेड में है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये जो problem का मेन रीज़न होता है, ये आपका स्टार्टिंग problem होता है। स्टार्टिंग problem का मतलब ये हो जा रहा है कि जब आप न्यू साइकिल ले रहे हैं या फिर न्यू वी brake अपना साइकिल में इंस्टॉल करवा रहे हैं, जो mechanic new V brake fit करते हैं, तो क्या होता है कि कोई कोई ऐसा मैकेनिक होता है कि फुल जानकारी नहीं होता है और वी brake फिट करता है, तो उनको जो है पूरा जानकारी नहीं होने की वजह से क्या होता है कि सेटिंग में problem करता है। वो जो सेटिंग का problem होता है वो आपका brake पैड से होता है। brake पैड अगर मैकेनिक सही से फिट कर देते हैं, सही से इंस्टॉल कर देते हैं, चाहे राइट साइड का brake पैड हो या फिर लेफ्ट साइड का brake पैड हो, चाहे फ्रंट brake हो या फिर रियर brake हो, तो ये problem आपका कभी भी नहीं आएगा। लेकिन गाइस, अगर brake पैड सही से इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं मैकेनिक, तो फिर ये problem आएगा। तो चलिए हम दोनों ही brake पैड को खोलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। सो गाइस, brake पैड खोलने के लिए आपको 10-11 नंबर का स्पैनर का जरूरत पड़ेगा, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो 10-11 नंबर का स्पैनर से भी खुलेगा। सो गाइस, तो हम जो 10-11 नंबर का स्पैनर से नहीं खोलेंगे तो हमारे पास जो एक टी स्पैनर है जो कि हम खुद से बनाए हुए हैं, तो ये वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत ही ईजिली काम होता है ये स्पैनर से। तो चलिए अब जो है brake पैड को हम खोल के बाहर निकालते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं, नट हम खोल दिए हैं और ये देखिए दो अंदर में और ये देखिए दो बाहर में फॉल्स वाशर था और अंदर में देखिए दो फॉल्स वाशर है, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो चलिए अब हम जो इसे इस साइड में रखते हैं और दूसरा साइड का brake पैड को खोलते हैं। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप हमारे चैनल में न्यू आए हैं और साइकिल रिलेटेड में नॉलेजफुल वीडियो हमेशा देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन ऑल कर दे, लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद शेयर जरूर करें, क्योंकि ये वीडियो जिस तरह से आपका काम आया उस तरह से अदर व्यक्ति का भी काम आएगा। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद शेयर जरूर करें और एक लाइक कर दे प्यारा सा, इससे हम मोटिवेट होते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं नट खोल दिए हैं, इधर में भी देखिए बाहर तरफ जो है इतना सारा फॉल्स वाशर निकल रहा है, तो बाहर से पहले अच्छे से निकाल लेते हैं।
सो गाइस ये देखिए हम जो ये साइड का भी brake पैड को खोल दिए हैं, थोड़ा सा problem हो रहा है। तो ये देखिए brake पैड जो हम बाहर निकाल लिए हैं और ये रहा इसका फॉल्स वाशर जो कि बाहर साइड में दिया हुआ था और ये आपका अंदर में एक फॉल्स वाशर दिया हुआ था। अब चलिए हम दोनों का डिफरेंस आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। तो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं आपका राइट साइड का brake पैड है और ये आपका लेफ्ट साइड का brake पैड है, ठीक है। तो राइट साइड का brake पैड में हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे, जैसा कि राइट साइड का brake पैड में आप देख पा रहे हैं तो अंदर में एक आपको मोटा वाला फॉल्स वाशर दिया हुआ है, उसका ऊपर में एक आपको जो पतला वाला फॉल्स वाशर दिया हुआ है, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस। और देखिए गाइस हम आप लोग को लेफ्ट साइड का brake पैड दिखाते हैं। जैसा कि गाइस आप लेफ्ट साइड का brake पैड देख पा रहे हैं तो इसमें देखिए एक आपको पतला वाला फॉल्स वाशर दिया हुआ है, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो बताना चाहेंगे गाइस यही वाशर का मेन रीज़न होता है brake सेटिंग का। अगर ये वाशर एक साइड ज़्यादा है, जैसा कि हम आप लोग को बताएं, ठीक है गाइस, ये आपका जो है राइट साइड का हो गया, आपका लेफ्ट साइड का हो गया। राइट साइड का brake पैड में देखिए कितना ज़्यादा फॉल्स वाशर दिया हुआ है और लेफ्ट साइड का brake पैड में देखिए कितना कम फॉल्स वाशर दिया हुआ है। तो यही मेन रीज़न होता है गाइस। तो आपको क्या करना है, दोनों ही में जो है आपको बराबर बराबर वाशर देना है इस तरह से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप बराबर वाशर देते हैं तो ये आपका जो बेंड होने का जो problem है brake में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो ये problem कभी भी नहीं आएगा और सही से brake सेटिंग होगा और व्हील जाम होने का भी problem नहीं आएगा, ठीक है गाइस। तो अब हम आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं कि ये जो है brake पैड को किस तरह से सेटिंग मिलाना, किस तरह से फिट करना है। सो गाइस जैसा कि देख पा राइट साइड का brake पैड में हम जो एक ही फॉल्स वाशर दिए हुए हैं गाइस, तो इस तरह से जो है फिट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोग को आगे बताते हैं, ठीक। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हम दोनों साइड का brake पैड को सेट कर लिए गाइस, एक फॉल्स वाशर देने के बाद, ठीक है। और लेफ्ट साइड में जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो लेफ्ट साइड में एक ही फॉल्स वाशर था तो उसी तरह से फिट कर दिए हैं, ठीक है। दोनों को मिला दिए हैं, यानी जिधर ज़्यादा फॉल्स वाशर रहेगा उधर ही ज़्यादा बेंड रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान देते हुए आपको बराबर दोनों साइड में फॉल्स वाशर देना है और फॉल्स वाशर देने के बाद आपको जो है brake पैड को अच्छे से फिट कर लेना है, जिस तरह से देख पा रहे हैं फिट कर लिए हैं। उसके बाद आपको brake पैड फिट करने से पहले एक चीज़ और आप लोग को क्या ध्यान देना है, ये जो व्हील आप देख पा रहे हैं व्हील आपका एकदम स्टेट में होना चाहिए, मिडिल पे होना चाहिए। ये जो फ्रॉक का सेंटर आप देख पा रहे हैं तो इसका एकदम मिडिल पे होना चाहिए, ठीक है, ये व्हील आपका, ठीक है। तो इसमें भी थोड़ा सा problem करता था, व्हील अगर मिडिल पे है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर मिडिल पे नहीं है तो मिडिल पे करने के बाद आपको brake पैड फिट करना है, ठीक है। साइकिल का ये आपका problem सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए गाइस brake पैड फिट करने के बाद हम आप लोग को दिखाते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हम brake को प्रेस कर रहे हैं तो brake देखिए हमारा कितना ज़्यादा लूज़ बता रहा है, ठीक है, क्योंकि फॉल्स वाशर अंदर का निकल गया है। और एक चीज़ हम आप लोग को क्लियर करेंगे गाइस, जैसा कि गाइस ये दो brake पैड आप देख पा रहे हैं तो पुराना साइकिल का खुला हुआ है, ठीक है। अगर तिरछा का बेंड का problem बता रहा है आपका brake में तो आपको क्या करना है फिट करते समय, इंस्टॉल करते समय, ठीक है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं brake पैड, brake पैड को आपको क्या करना है, इस तरह से घिसाई कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर जो brake पैड आप देख पा रहे हैं जो घिसा है, टेपर घिसा, दोनों में ही हम आप लोग को दिखा देते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं आपका जो टेपर घिसा हुआ है, ठीक है, और ये आपका जो टेपर ही घिसता है brake पैड, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको लेवल में करना, तब आप अच्छे से सेटिंग को मिला पाएंगे और अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से घिस करके पूरा प्लेन कर लेना, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, देखिए जब हम घिसे तो एक साइड का घिसा रहा है थोड़ा सा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तब हम पूरा घिसते हैं प्लेन करके आप लोग को। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हम अच्छे से brake पैड को घिस लिए हैं। इस तरह से आपको घिस लेना है। अगर आपका brake पैड पूरा घिस चुका है, ठीक है, यूज़ करते करते अगर आप न्यू brake पैड लगाना चाहते हैं, अगर ज़्यादा घिसा है तो ठीक है, अगर इसी को आप जो घिसाई करके इस तरह से, ठीक है, प्लेन में करने के बाद आप brake को इंस्टॉल करें, कोई problem नहीं आएगा। अगर आपका साइकिल का brake पैड पूरा घिस चुका है, brake शू रबड़ पूरा घिस चुका है, तो आपको न्यू brake पैड लाना है, ठीक है, न्यू brake शू रबड़ लाना है। साइकिल शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगा। power brake शू रबड़ का हम आप लोग को प्राइस का अगर बात करेंगे तो ये आपको सिक्सटी रुपीज़ में आ जाएगा, ठीक है गाइस। तो दो गो brake पैड आपको साइकिल शॉप से ले आना है और इस तरह से फिट करना, ठीक है, जिस तरह से हम आप लोग को दिखाएं और बताएं और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस। तो अब चलिए हम आप लोग को सेटिंग करने के बारे में बताते हैं। Brake पैड जब आप सेटिंग कर लेंगे उसके बाद बारी आ जाता है brake सही से किस तरह से वर्क करेगा, सही से लगेगा। कि आप देख पा रहे हैं तो brake का लीवर देखिए, एक साइड का लीवर काम कर रहा है और एक साइड का लीवर बहुत ही कम काम कर रहा है। आपको जो है स्क्रू ड्राइवर ले लेना है। स्क्रू ड्राइवर लेने के बाद ये जो power पंजा आप देख पा रहे हैं तो ये लीवर का अंदर में देखिए गाइस आपको एक स्प्रिंग मिलेगा। ये स्प्रिंग को इस तरह से निकाल लेना है जिस तरह से हम आप लोग को बताएं। और ये जो स्क्रू देख रहे हैं ये स्क्रू को आपको टाइट कर लेना है, ठीक है। जैसा कि देख पा रहे हैं हम टाइट कर दिए हैं। एक चीज़ और आप लोग को बताएंगे, जिस साइड का लीवर सही से काम नहीं कर रहा है उस साइड का स्क्रू को टाइट करना है, यानी स्प्रिंग का जो हार्डनेस को बढ़ाना है, ठीक है। स्प्रिंग अगर हार्ड सही से रहेगा तो सही से वर्क करेगा। जैसा कि देख पा रहे हैं हम स्प्रिंग को हार्ड कर दिए हैं। अब लीवर को प्रेस करके हम देखते हैं तो देखिए आप लीवर को प्रेस करें तो दोनों ही सही से काम कर रहा है, लेकिन लूज है। इस सिचुएशन में क्या करना है, दस ग्यारह नंबर का स्पैनर लेना है और ये बोल्ट को खोलना है। ये बोल्ट को खोलने के बाद ये brake वायर को खींचना है, तो ये आपका जो है brake हार्ड होगा, ठीक है। तो आपको अपना लिमिट भर खींच लेना है, ठीक है। इस तरह से एडजस्ट कर देना है। एडजस्ट करने के बाद brake लीवर को प्रेस करके देखना है। तो हमारा जो brake लीवर बहुत ज़्यादा हार्ड बता रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा brake हम टाइट कर दिए हैं, तो और थोड़ा सा हम लूज़ करेंगे, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा हम लूज़ कर दिए हैं। लूज़ करने के बाद आपको क्या करना है, फिर एक बार brake को प्रेस करके देखना है। तो देखिए दोनों ही brake लीवर सही से वर्क कर रहा है, सही से काम कर रहा है, कोई भी problem नहीं है। तो इस तरह से देखते हुए आपको कंप्लीट कर लेना है। जैसा कि आप brake देख पा रहे हैं तो brake देखिए पहले जो है आपका brake एक साइड का लीवर जो है बेंड था और एक साइड का लीवर स्टेड में था। अब दोनों ही brake लीवर जो है स्टेड में हो चुका है we brake, जैसा कि देख पा रहे हैं। देखने में भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट लग रहा है और brake भी आपका सही से वर्क कर रहा है, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, और जो है व्हील का जो जाम का problem था वो भी हमारा फ्री हो चुका है। देखिए हम आप लोग को दिखा देते हैं। सो गाइस ये देखिए व्हील जो है हमारा एकदम फ्री घूम रहा है, फाइन घूम रहा है, कोई भी problem नहीं हुआ गाइस। अब brake भी सही से सेटिंग हो चुका है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और जो बेंड का problem था वो भी हमारा क्लियर हो चुका है। सो गाइस तो बताना चाहेंगे जिस तरह से हम आप लोग को बताएं सारा सेटिंग को उस तरह से मिला लेना है, एकदम आसानी से हो जाएगा, कोई भी problem नहीं आएगा। जैसा कि गाइस आप लोग पहले देखे कि एक साइड का लीवर काम कर रहा था, दूसरा साइड का लीवर काम नहीं कर रहा था, तो हम जो है गाइस स्प्रिंग को हार्ड किए तो ये problem सॉल्व हो गया।
अगर गाइस अगर ज़्यादा स्प्रिंग हार्ड हो जाता है तो ये एडजस्ट स्क्रू है गाइस, ये जो स्क्रू का नाम है गाइस एडजस्ट स्क्रू इसे बोला जाता है। स्प्रिंग को ज़्यादा हार्ड कर देते हैं तो स्क्रू को लूज कर देना है या हार्डनेस का problem थोड़ा सा लो हो जाएगा और दोनों ही power पंजा सही से आपका वर्क करने लगेगा। अगर आप ये brake के बारे और अच्छे से जानना चाहते हैं, ये power पंजा सही से वर्क करे, सही से काम करे, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दिया हुआ, फुल डेडिकेट वीडियो है ये power पंजा के ऊपर में, तो वो वीडियो को एक बार जरूर देख ले, आप लोग का बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। आशा करता हूँ मैं आप लोग को एकदम अच्छे से बता दिया हूँ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।